फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे J&K bank मतलब Jammu and Kashmir bank पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में लगातार आपको गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावट कहाँ तक देखने को मिलेगी, क्या इसके सपोर्ट रहेंगे, क्या इसके Target रहेंगे, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि मैंने आपको पहले अपडेट दिया था कि हमारा राउंडिंग टॉप बन रहा है, भाई अगर इसका ब्रेकडाउन करेगा तो काफ़ी नीचे के लेवल ये दिखा सकता है। यहाँ पे लगातार आपको गिरावट देखने को मिल रही है, लॉन्ग टर्म में भी और शॉर्ट टर्म में भी। बात करें सपोर्ट की तो फिलहाल ऐसा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तो कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि इसने अभी ब्रेक डाउन किया है जो कि था हमारा सपोर्ट 116 का। तो अब नेक्स्ट जो सपोर्ट रहेगा 107 का रहने वाला है। यहाँ पे देखो पॉसिबिलिटी तो है कि यहाँ से भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। बाकी यहाँ पे स्टॉक प्लिंथ बनाने की कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ से प्लिंथ बना के स्टॉक के 116 का ब्रेकआउट दे देता है तो भाई कुछ क्वांटिटी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि क्या है कि कंपनी, इस कंपनी कह रही सॉरी, बैंकिंग सेक्टर के इसके जो फंडामेंटल भी सही हैं और काफ़ी कम प्राइस पे भी यहाँ पे मिल रहा है। अगर बात करें वीकली चार्ट की तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्टॉक ने अच्छे रिटर्न भी दिए हैं, हाई भी 150 का लगाया है। कभी भी देखो कोई भी स्टॉक होता है ना, अच्छे रिटर्न के बाद एक डीप आता है और डीप आने के बाद जहाँ पे आप बाई करते हो, देखो हाई प्राइस पे बाई करोगे हमेशा फंसोगे। बाइंग का सही टाइम होना चाहिए, सही लेवल होना चाहिए। अब देखो टाइम तो कुछ ये नहीं है कि फिक्स कि भाई 2 बजे 4 बजे 10 बजे कब खरीदे, मंगलवार सोमवार, ये कुछ नहीं फिक्स है। टाइम का मतलब ये है कि भाई कितना डीप आने के बाद कहाँ पे स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। अगर अभी यहाँ पे भी बात करें वीकली चार्ट में, तो वीकली चार्ट में गिरावट का इंडिकेशन हमें मिल रहा है, है ना। तो यही मैं कह रही हूँ कि अभी थोड़ी और गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। हाँ, यहाँ से रिकवरी कर दिखा के 116 का ब्रेक आउट कर देता है, तो यहाँ पे कुछ क्वांटिटी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। बाकी आप अभी वेट कीजिए, अगर और नीचे आता है और 101 के आसपास सपोर्ट लेता है तो आप अपने पोर्टफोलियो में कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, या फिर जिसने हाई प्राइस पे बाई किया है तो इस लेवल पे वो एवरेजिंग कर सकते हैं, ठीक है। वैसे टेंशन की कोई बात है नहीं भाई, बस मेन बात यही है बाई कहाँ पे किया है आपने।
दो चीज़ें आपको सीखनी चाहिए। सबसे पहली तो भाई बाइंग कहाँ पे बाइंग करें, सेकंड सेलिंग कहाँ पे करें। ये दो चीज़ आ गई तो आप मार्केट में प्रॉफिट बनाना शुरू कर दोगे। तो यहाँ पे भाई जिसने यहाँ बाइंग की है समझ लो उसने गलती की है, जिसने यहाँ पे इन लेवल पे बाई करके और यहाँ पे अपना शॉर्ट किया है, सेल किया है, तो भाई उन्होंने एक अच्छा मौका फिर से यहाँ पे दोबारा से बाइंग का बना लिया है, तो ये यहाँ पे आके कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। बाकी आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना। और इस वीडियो का motive only for education purpose है। इन्वेस्टमेंट से पहले प्लीज़ अपनी खुद की एनालाइज ज़रूर करें।